हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप देख रहे हो poonam bartwal ki rasoi ka swad। तो चलिए आज बनाते हैं झटपट बनने वाली fishkari. तो आज बना रहे मेरे हस्बैंड fishkari, देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हल्दी लगा दी है भाई इन्होंने। सबसे पहले फिश पे लगा दी है इन्होंने, कच्ची फिश पे हल्दी अच्छे से। हल्दी इसलिए लगाई है ताकि इसकी अच्छे से सफाई हो सके। देखिएगा अब इसके बाद तुरंत ये धोने लगी है। तो हल्दी से क्या होता है कि अच्छे से फिश की जो भी गंदगी होती है सब निकल जाती है। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में चार table spoon, big table spoon और तेल डाला है। तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना पड़ता है, सही रहता है, प्याज टमाटर जल्दी से पक जाता है। तो देखिएगा हमारा तेल भी पक चुका है और अब इसमें जाएगा येलो मस्टर्ड सीड, इन्होंने इसमें ऐड किया है। तो ये अच्छे से चटकने लग गया भैया, ये अच्छे से चटक चुका है। इसके बाद इन्होंने जो हमारा गार्लिक चॉप करा हुआ था वो इन्होंने इसमें ऐड कर दिया है। ये भी अच्छे से पक चुका है। तेल काफ़ी ज़्यादा गर्म हो रखा है और जो मिर्च और प्याज, चार बड़े-बड़े प्याज चॉप कर रखे थे वो भी इसमें ऐड कर दिए हैं और हरी मिर्च भी चॉप करके रखी थी वो भी इसमें ऐड कर दी है। और इसे अच्छे से फटाफट चलाना है ताकि हमारे जो प्याज हैं वो जले ना। प्याज को पकते टाइम क्या है ना कि सा, सामने रहना चाहिए, क्योंकि प्याज तुरंत कब पक जाए पता नहीं चलता है। ये अच्छे से काफ़ी ज़्यादा ब्राउननेस आ चुकी है। अब इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। तीन बड़े-बड़े प्या-, टमाटर इसमें चॉप कर दिए थे और इस पे अब ऐड कर दिया है टमाटर भी। और टमाटर को भी अच्छे से कुछ सेकंड तक चलाते रहेंगे। और उसके तुरंत बाद आप मसाले ऐड कर सकते हो, जैसे कि दो टेबलस्पून नमक भी ऐड कर दिया है, हल्दी पाउडर हो गया वो भी आपने ऐड कर दिया है, और मिर्ची पाउडर भी ऐड कर दिया, और चला गया धनिया पाउडर ये भी ऐड कर दिया तीन बड़े बड़े स्पून। और थोड़ी सी देगी मिर्च ली, उसमें कलर काफ़ी अच्छा आता है। और ये लिया है भैया इन्होंने, अब लिया है एमडीएच मसाला। तो एमडीएच मसाला जो होता है, नॉनवेज मसाला जो होता है वो बहुत अच्छा होता है। एमडीएच का मीट मसाला बहुत ही ज़्यादा टेक्सचर आता है, कहीं भी किसी भी दुकान में अवेलेबल हो जाता है परचून की। तो अब थोड़ा थोड़ा सा पानी इसलिए डाल रहे ताकि ये जो मसाले हैं ना, फुल फ्लेम पे ये कर ही रखा है, मसाले हैं जल्दी से जल ना जाएं। जलने के बाद क्योंकि इसकी अलग ही स्मेल आती है ना, तो मसालों को चलाते रहेंगे, कुछ सेकंड तक इसे छोड़ते भी रहेंगे क्योंकि ये मसाला ताकि स्टीम से जल्दी से पक जाए। ये मसाला काफ़ी हद तक पक चुका है।
तो आप लोग कौन कौन इच्छुक है करी fishkari खाने के? तो देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनाते हैं भाई मेरे हस्बैंड। तो इन्होंने अब एक एक करके ये पीसेस डाल दिए हैं। ये जो fish के पीसेस की बात कर रही हूँ मैं, तो ये पीस जो है गलने में बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता, दस मिनट हार्डली दस मिनट का टाइम लगता है। और जो टोटली जो मसाला से लेकर fish तक का जो पूरा टोटल टाइम होता है, ये होता है कम से कम पच्चीस मिनट, ज़्यादा नहीं लगता है, पच्चीस मिनट लगता है। ये जल्दी जल्दी गल जाता है। और सबसे पहली बात, स्पैचुला को हमें चलाते ज़्यादा नहीं रहना, चलाएंगे तो हल्के हाथों से धीरे धीरे चलाना है, क्योंकि ये टूट जाता है और इसे ज़्यादा भी नहीं चलाना होता है। तो अब हमने इसमें हरे धनिया की गार्निशिंग भी कर दी है, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए झटपट इसे सर्व करते हैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए thank you, bye bye.